Hello everyone, hope you all are doing well. Today we are going to discuss the guidelines for your online exam which will be going to be held from 24th of January 2022. जो आपके और सेमेस्टर के एग्ज़ाम दिसंबर में पोस्टपोन हुए थे, अब वो कब हो रहे हैं? आपके 24 जनवरी से स्टार्ट होने वाले हैं और उसके रिगार्डिंग जो है न्यू गाइडलाइंस इशू करी है पंजाब यूनिवर्सिटी ने। जो गाइडलाइंस आई हैं वो किनके लिए आई है? ये Usol स्टूडेंट्स के लिए आई है, प्राइवेट स्टूडेंट्स हैं जितने भी, रीअपियर स्टूडेंट हैं जो अपना पेपर कोई रीअपियर एक सब्जेक्ट का देना चाहता है, रीअपियर स्टूडेंट्स के लिए है, डेफिशिएंट स्टूडेंट है, एडिशनल सब्जेक्ट स्टूडेंट्स, उनके लिए गाइडलाइंस है। एक बात आप इसमें याद रखो, जो एग्जामिनेशन होगा ना इम्प्रूवमेंट ऑफ परफॉर्मेंस का, वो हमेशा आपका ऑफलाइन मोड में ही होता है। वो अभी कोविड करके अभी नहीं ले रहे हैं वो ऑफलाइन एग्ज़ाम, वो आपका बाद में होगा। किन के लिए? इम्प्रूवमेंट ऑफ परफॉर्मेंस वाले जो स्टूडेंट्स हैं उनका एग्ज़ाम। बाकी जितने भी और सेमेस्टर के स्टूडेंट हैं पंजाब यूनिवर्सिटी के, Usol, private और रीअपियर, उनका ऑनलाइन एग्ज़ाम होंगे 24 जनवरी से। सेमेस्टर यहाँ दे रखे हैं, first semester, third, fifth, seventh and ninth, ठीक है। अब देखो दूसरी जो है इसमें इंपॉर्टेंट पॉइंट, वो आप अपना एडमिट कार्ड कैसे डाउनलोड करोगे। देखो जो roll number for the USOL, private, reappear, additional और डेफिशिएंट सब्जेक्ट जो भी स्टूडेंट्स हैं, कैंडिडेट्स हैं, चाहे वो यूजी कोर्स के हो चाहे पीजी कोर्स के। यूजी माने तो क्या होता है, यूजी मतलब बीए हो गया आपका, जो आपके अंडर ग्रेजुएट कोर्सेज हैं, BA, BCom, BCA, UG courses. PG मतलब कि पोस्ट ग्रेजुएट, जो ग्रेजुएशन के बाद होते हैं, जैसे ma हो गया, mcom हो गया, एमबीए हो गया, ठीक है, एमसीए हो गया, ये आपके पीजी कोर्सेज हैं। तो ये जो स्टूडेंट्स हैं वो कैसे अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड करेंगे, यहाँ देखो, यहाँ आपने अपना नेम, इसका मतलब क्या है, these are the compulsory marks, आपने फिल करना ही है इसे। नेम, फादर्स नेम क्या है आपका, मदर्स नेम क्या है, डेट ऑफ बर्थ क्या है, और उसके बाद क्लास आपने यहाँ से सिलेक्ट करोगे। तो जैसे ही आप यहाँ सर्च my record पे क्लिक करोगे तो आपको अपना एडमिट कार्ड शो हो जाएगा। उसके बाद आप यहाँ डाउनलोड कर सकते हो। इन एनी केस कोई भी इशू आता है अगर आपको डाउनलोड में एडमिट कार्ड को, तो आप यहाँ मेल कर सकते हो। कहाँ मेल कर सकते हो? U G exam at the rate P U dot A C dot in अगर आप अंडर ग्रेजुएट के स्टूडेंट हो, पी जी एग्ज़ाम अगर आप पोस्ट ग्रेजुएट के स्टूडेंट हो, ठीक है। उसके बाद जो डेट शीट, अगर आपको कोई भी डेट शीट देखनी होती है अपने सब्जेक्ट्स के रिगार्डिंग कि हमारी डेट शीट आई है कि नहीं आई है, अगर आप बीए के स्टूडेंट हो, BCOM के स्टूडेंट हो, तो आप अपनी डेट शीट यहाँ देख सकते हैं इस वेबसाइट पे जाके। ये ऑफिशियल वेबसाइट है पंजाब यूनिवर्सिटी के एग्ज़ाम से रिलेटेड। उसके बाद देखो नोटिस बोर्ड, अगर कोई भी इंस्ट्रक्शन आती है, अगर आप गाइडलाइन से रिगार्डिंग, एग्ज़ाम से रिगार्डिंग, एडमिशन से रिगार्डिंग, वो हमेशा नोटिस बोर्ड पे ही देख सकते हो आप। इसके रिगार्डिंग आपके पास और कोई सोर्स, ऑथेंटिक सोर्स नहीं है। आप ये नहीं कह सकते कि न्यूज़पेपर में आया था उस वाले, ठीक है, उस टीचर ने हमें बताया था, इस क्लास के ग्रुप में आया था, नो, वो कहेंगे नोटिस बोर्ड पे पोस्ट होएगी कोई भी ऑफिशियल इन्फॉर्मेशन होगी।
तो अगर आपको कोई भी इंफॉर्मेशन चाहिए होती है तो आप इस नोटिस बोर्ड में एग्जाम के ड्यूरिंग आप नोटिस बोर्ड को चेक करते रहिए, ठीक है। नोटिस बोर्ड ये इसका लिंक दे रखा है, आप इसे नोट भी कर सकते हो, ठीक है। वहाँ उन्होंने लिखा all updates are posted here only and will not be sent to the candidate by any other mean. कोई और मीन से नहीं जाएगी, आपको किसी और तरीके से नहीं बताया जाएगा। कोई भी इंस्ट्रक्शन आती है आपको, जो भी इंस्ट्रक्शन आएगी इस नोटिस बोर्ड पर ही आएगी। उसके बाद देखो क्या होता है, टाइम स्लॉट्स फॉर एग्जामिनेशन। जो आपका टाइम स्लॉट है, दो इंपॉर्टेंट टाइम स्लॉट है एग्जामिनेशन के। एक आपका मॉर्निंग शिफ्ट और एक आपका इवनिंग शिफ्ट है। मॉर्निंग शिफ्ट है साढ़े नौ से साढ़े बारह और जो आपका इवनिंग शिफ्ट होगा वो होगा डेढ़ बजे से लेकर साढ़े चार बजे तक। कोई और अगर लगता है यूनिवर्सिटी को लगा सकते हैं, वैसे ये दो ही हैं स्लॉट हैं जो टाइम के। उसके बाद देखो आपने अपना क्वेश्चन पेपर को कैसे डाउनलोड करना है। सबसे पहले आपका क्वेश्चन पेपर जो डाउनलोड होगा वो यहाँ से होगा। कहाँ अवेलेबल होगा आपको, online dot P U exam dot in पे। तो student can download the question paper directly from the download question paper link से आप डाउनलोड कर सकते हैं। उसके बाद जो भी एग्जामिनेशन में हो अपीयर हो रहे हैं उनके अपना अपने आप डाउनलोड करना है question paper from the website mention in point five A. इसी वेबसाइट से आपका क्वेश्चन पेपर डाउनलोड करना है। क्वेश्चन पेपर डाउनलोड करते हुए आपने दो चीज़ें हमेशा याद रखनी है, पेपर का नेम, पेपर का कोड, ठीक है। आपका कोड क्या है, सही कोड का, क्योंकि वहाँ जब आप क्वेश्चन पेपर डाउनलोड करते हो तो कोड वाइज डाउनलोड करते हो। कैसे करते हो, कोड वाइज और नेम वाइज, कि ये वाला पेपर है इसका यही सही मैं डाउनलोड कर रहा हूँ। तो आप कैसे पहचान सकते हो मैंने क्वेश्चन पेपर सही डाउनलोड करा है, अगर आप क्वेश्चन पेपर का कोड भी देखोगे, ठीक है। उसके बाद वो क्या है, क्वेश्चन पेपर डाउनलोडिंग टाइम नौ दस पे आपका क्वेश्चन पेपर आ जाएगा अगर आपका मॉर्निंग स्लॉट है, और साढ़े बारह बजे जो क्वेश्चन पेपर होगा वहाँ से डीएक्टिवेट हो जाएगा, मतलब कि उस लिंक पे से उड़ जाएगा क्वेश्चन पेपर, क्योंकि ऑब्वियस है साढ़े नौ से साढ़े बारह का एग्जाम है तो साढ़े बारह के बाद पेपर वहाँ शो नहीं होगा, डीएक्टिवेशन टाइम है, डीएक्टिवेट हो जाएगा, वो लिंक डाउनलोड नहीं कर सकते आप उसके बाद क्वेश्चन पेपर, ठीक है। क्वेश्चन पेपर आप डाउनलोड नौ दस नौ दस लेकर nine ten to twelve thirty P M यही जब तक डाउनलोड कर सकते हो, ठीक है। अगर आपका इवनिंग शिफ्ट है, डेढ़ से लेकर साढ़े चार का आपका टाइम होएगा, एक दस पे आपका क्वेश्चन पेपर आपको शो हो जाएगा वहाँ वेबसाइट के लिंक पे, वहाँ से आपने क्लिक करना है, अपना करेक्ट क्वेश्चन पेपर डाउनलोड करना और साढ़े चार बजे वो लिंक ऑफ हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद देखो अटैम्प्ट द क्वेश्चन पेपर, आपने कैसे अटैम्प्ट करना है क्वेश्चन पेपर को। देखो instruction given in the question paper, जो भी इंस्ट्रक्शन क्वेश्चन पेपर में आएगी वही आपको फॉलो करनी है, कोई सेपरेट इंस्ट्रक्शन आपके लिए इशू नहीं होएगी। ड्यूरेशन क्या होगा पेपर का, एज रिटर्न होएगा क्वेश्चन पेपर पे ही। नंबर ऑफ क्वेश्चन कितने अटैम्प्ट करने हैं, कौन सा क्वेश्चन कंपलसरी है, ठीक है, ये सब कुछ आपका क्वेश्चन पेपर में होगा। वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है इसके अंदर, The candidate must attempt the paper with blue ball point pen. Gel pen आपने यूज़ नहीं करना है, आपने सिर्फ blue ball point pen use करना है। ये नहीं कि आप कौन पेंसिल आपने यूज़ नहीं करनी, पेंसिल करोगे स्कैनिंग के टाइम पेंसिल स्कैन नहीं हो पाती है, प्रिंटिंग के टाइम थोड़ी प्रॉब्लम आ सकती है, तो आपने कौन सा पेन यूज़ करना है, ब्लू बॉल पॉइंट पेन। कौन सा पॉइंट पेन यूज़ करना है, बॉल पॉइंट पेन, ठीक है, ब्लू वो भी इंपॉर्टेंट चीज़ है। उसको देखो ए फोर शीट्स हैं, आपने ए फोर शीट यूज़ करनी है राइटिंग द आंसर. अगर आप अंडर ग्रेजुएट के स्टूडेंट्स हो, अभी मैं आपको बताऊंगी अलग से वीडियो बना के कि वो क्वेश्चन आंसर शीट किस टाइप की होनी चाहिए, आंसर शीट को कैसे फिल करें, ठीक है। जो अंडर ग्रेजुएट स्टूडेंट है वो ट्वेंटी शीट्स यूज़ कर सकते हैं ए फोर साइज़ की, and post graduate student twenty four sheet, post PG courses वाले ट्वेंटी फोर, जैसे आपके हो गए कोर्सेज एम ए हो गया, mcom हो गया, तो ये स्टूडेंट्स हैं ट्वेंटी फोर शीट यूज़ कर सकते हैं। बाकी B A, B com, B C A वाले जितने भी स्टूडेंट हैं ट्वेंटी शीट्स ही यूज़ करेंगे, चाहे आप केड़ी मर्जी सेमेस्टर में, either you are the first semester, third और फिफ्थ सेमेस्टर, ठीक है। आपने अपने क्वेश्चंस की लेंथ उसी अकॉर्डिंग रखनी है। उसके बाद देखो क्या है, the candidates are advised to write their answer sheet precisely लिखोगे आप, मतलब कि आंसर्स को प्रिसाइसली लिखोगे, थोड़ा थोड़ा, ये नहीं आप एक ही में छः या सात पेज क्वेश्चन, एक ही क्वेश्चन में छः सात पेज भर दो, नहीं ऐसे नहीं, आंसर्स को प्रिसाइसली लिखोगे and attempt the question paper not exceeding the page limit. Page limit ये नहीं पच्चीसवां पेज आप अपने आप ऐड कर रहे हो, इक्कीसवां पेज अपने आप, बीस तो बीस, बीस से ज़्यादा वो प्रिंट आउट से नहीं निकालेंगे, वो बीस की कमांड देंगे, ठीक है। Representative soft copy of the answer sheet of twenty A four pages for U G courses and twenty A four pages for P G courses. जो आपकी आंसर शीट है किस टाइप की, वो यहाँ इस लिंक पे अपलोड कर दी गई है कि किस तरीके की आंसर शीट आपने डाउनलोड करनी है। अगर वो डाउनलोड कर सकते हो, प्रिंट कर सकते हैं इन आंसर शीट को, और A four size any other, वो किसी ज़रूरी नहीं है कि आपको जो वहाँ लिंक पे आंसर शीट्स आई हैं वहीं डाउनलोड करनी है या वही प्रिंट आउट निकालने हैं, आप कोई और ए फोर साइज शीट भी यूज़ कर सकते हो अपनी चॉइस का। पर जो फर्स्ट पेज है आंसर शीट का, वो आपके उस सॉफ्ट कॉपी जो अपलोड करेगी है पंजाब यूनिवर्सिटी के द्वारा, वो उसी के अकॉर्डिंग हो। जैसे आपका फॉर्मेट है जो फर्स्ट पेज का आंसर शीट का, चाहे आप ए फोर साइज शीट कोई भी यूज़ कर लो, पर फर्स्ट पेज आपका जो फॉर्मेट है वो सेम होना चाहिए, ठीक है। खुद भी बच्चे लिख सकते हैं वो फर्स्ट पेज का फॉर्मेट अगर वो नहीं डाउनलोड कर पा रहे, पर मैं एडवाइस दूंगी आप वो प्रिंट आउट निकलवाओ, वो सुटेबल रहता है, ठीक है। वही प्रिंट आउट निकलवाओ, उसके बाद वो फोटो स्टेट करा लो आप, जितने आपके पेपर हैं, पाँच पेपर हैं, छः पेपर है, वो सही रहेगा। देखो पेपरों के टाइम थोड़ी कंजूसी ना करो तो मैं आपको एडवाइस करूँगी। एग्ज़ाम ये है फाइनल एग्ज़ाम आपके यूनिवर्सिटी की, आपकी मार्कशीट बनेगी, तो आपने क्या यूनिवर्सिटी के जो ऑथराइज जो ऑफिशियल आंसर शीट है आप वही प्रिंट आउट निकाल के उसकी फ़ोटो स्टेट करा लो। मैं ये आपको यही एडवाइस करूँगी, पेपरों के टाइम थोड़ा अपनी कंजूसी को ना दिखाना, ठीक है।
उसके बाद क्योंकि अगर एक भी पर्टिकुलर आपका छूट जाता है तो वो आपकी आंसर शीट को रिजेक्ट कर देंगे। अगर बाई चांस कोई स्टूडेंट है वो ए फोर साइड का जो फॉर्मेट है वो खुद बना रहा है फर्स्ट पेज, अगर उसका कोई भी पर्टिकुलर छूट गया बाई चांस, वैसा नहीं हुआ अप टू द मार्क, तो उसका क्या है आंसर शीट रिजेक्ट हो जाएगी। तो एग्ज़ाम इतना अच्छा मौका मिल रहा है ऑनलाइन एग्ज़ाम का, तो ये इन सब चीज़ों से आपने बचना है। देखो roll number should be mention only on first page. First page पे आपने सिर्फ रोल नंबर लिखना है, अब पूरी आंसर शीट में रोल नंबर नहीं लिखना। If roll number number is mention at any other place, अगर आप कहीं और अपना रोल नंबर लिखोगे आंसर शीट, जैसे बीस पेज है आप सारे पेजेस पे अपना रोल नंबर लिखते जा रहे हो, तो आपकी जो है वो इवेलुएट चेक नहीं होगी आंसर शीट और वो रिजेक्ट हो जाएगी। ठीक है, आपने कोई मार्क नहीं छोड़ना है, रोल नंबर आप सिर्फ फर्स्ट पेज पे ही लिख सकते हो। ओके, फर्स्ट पेज पे ही आपने रोल नंबर लिखना है। उसके बाद सबमिशन किस तरीके से करनी है, is a very important point. Submission of the answer sheet for usol private और एडिशनल कैसे तरीके, अब की बार आपकी जो सबमिशन है वो ऑनलाइन मोड है, आपको हार्ड कॉपी नहीं भेजनी है। सबसे पहली बात देखो, the answer sheet must be uploaded at the university examination portal on the portal का नाम क्या है, online P U dot exam. देखो ये है आपका portal online dot P U exam dot in. No other mode of submission is allowed. Hard copy है जो आपके आंसर शीट की वो not be posted to the university. अब की बार no hard copy, hard copy नहीं भेजनी अब की बार, ठीक है, ऑनलाइन ही सबमिशन करनी है। तो आपने देखो कितने अच्छे से सबमिशन करनी है। उसके जो student must keep the answer sheet in their possession. जो आपकी आंसर शीट आपने लिखोगे, जो आप स्कैन करके उसे सबमिट करोगे ना पोर्टल पे, जो आपकी आंसर शीट आप लिखी हुई हार्ड कॉपी वो आपके पास छः महीने तक रहनी चाहिए। एग्जाम के छः महीने तक आपने फेंकनी नहीं है वो। ये नहीं सोचना जनवरी में एग्जाम हो गया चलो भाई मार्च में रद्दी निकाल देते, नहीं, वो आपके पास छः महीने तक रहनी चाहिए आपके आंसर शीट। स्ट्रिक्ट कंप्लाई वो आपके कभी भी मंगवा सकती है यूनिवर्सिटी। अगर आपको सोचो आपके अपलोड में प्रॉब्लम होगी, यूनिवर्सिटी कभी भी इवेलुएशन के लिए बुला सकती है आपकी answer sheet. Strict compliance to this is advised, मतलब कि आपने ये स्ट्रिक्ट है, स्ट्रिक्टली एडवाइस करा गया है स्टूडेंट्स को। Student not to speed post this copy to any section of Panjab University या कॉलेज। वो किसी कॉलेज में या पंजाब यूनिवर्सिटी में अपनी कॉपी को हार्ड कॉपी नहीं भेजेंगे। The candidate will be responsible to loss of answer sheet. अगर कैंडिडेट लॉस के लिए कैंडिडेट ही जिम्मेदार होगा अगर उसने कहीं और ये सबमिट करी, ठीक है। इफ अगर रिक्वायर्ड है, अथॉरिटीज़ ने मंगवाई है आपकी कॉपी और आपके पास वो नहीं हुई तो कैंडिडेट रिस्पॉन्सिबल होगा, ठीक है। आपके वही नोट कॉपी होनी चाहिए जो आप अपलोड करो, छः महीने तक आपके पोजेशन में वो होनी चाहिए। अगर आंसर शीट अपलोड करनी है तो क्या से आएगा, सिंगल पीडीएफ बना के करनी है, एक डेमो वीडियो आएगी स्कैनिंग की, क्रिएटिंग की और अपलोड करने की सिंगल पीडीएफ को आंसर शीट की to the portal is available for the student. कौन सा पोर्टल है वो, online dot P U exam dot in.
जो आपके पेज नंबर होंगे written on each paper, each page पे आपका पेज नंबर लिखा होना चाहिए, ठीक है। And pages must be scan in serial order, serial order में स्कैन होने चाहिए, ठीक है। Uploading the answer sheet in JPG format is not permissible. अब आप जेपीजी में फ़ोटो के फॉर्मेट में, अगर जैसे जेपीजी होता है इमेज के लिए, वो परमिसेबल नहीं है, आपने पीडीएफ में ही बना के देनी है। Submit the answer sheet through upload answer sheet link, आपका एक लिंक आएगा अपलोड आंसर शीट का, वहाँ आपने ये वाले पोर्टल में आएगा विद इन सिक्सटी मिनट, साठ minute of stipulated finishing time. साढ़े बारह है अगर आपका पेपर ख़त्म हो रहा है तो विद इन साढ़े बारह से साठ मिनट लगा लो आगे, एक इकतीस पे लिंक ऑफ हो जाएगा। आपने लिंक एक पच्चीस तक, मैं आपको एडवाइस दूंगी आप एक बीस तक अपनी आंसर शीट अपलोड कर देना लिंक के ऊपर। उसके बाद क्या होता है, इंटरनेट की प्रॉब्लम है, नेटवर्क इशू आ गया तो आपका लिंक ऑफ हो जाएगा। सवा एक तक मैं आपको एडवाइस कर रही हूँ, एक बीस तक आपकी कॉपी चली जानी चाहिए, क्योंकि देखो नेटवर्क की प्रॉब्लम है, उस टाइम सभी स्टूडेंट्स होते हैं अपलोड करते हैं आंसर शीट, वहाँ सर्वर को थोड़ी प्रॉब्लम आ जाती है। तो आपने क्या करना है, साढ़े बारह आपका एग्ज़ाम ख़त्म हुआ, जैसे भी आप एग्ज़ाम करो भाई जल्दी जल्दी कर लेना। उसके बाद एक बजे लगा लो, एक बजे तो मैंने आंसर शीट अपलोड करने के लिए स्कैन स्कून करके एक दस तक अपलोड कर देनी है, एक बीस मैक्सिमम। इससे ज़्यादा अगर आपने करो तो प्रॉब्लम में रहोगे, पूरा दिन डिप्रेशन में रह चला जाता है, पता नहीं मेरी आंसर शीट वहाँ एक्सेप्ट हुई है कि नहीं हुई है, क्योंकि अब तो हार्ड कॉपी भी नहीं जा सकते। तो अपना एग्ज़ाम टाइम पे अब की बार जो है वही स्टूडेंट जो सही रहेगा जो अपना एग्ज़ाम थोड़ा टाइम पे कंप्लीट करके, जैसे भी आप कर रहे हो अपना एग्ज़ाम वो आपका अपना है, कैसे देख के कर रहे हो कैसे कर रहे हो, पर मैक्सिमम पौने एक तक, एक बजे तक ख़त्म कर देना आपने, साढ़े बारह तक टाइम है तो, क्योंकि आपने अपनी कॉपी को स्कैन करके वहाँ अपलोड करना है, हार्ड कॉपी अब की बार नहीं जमा होएगी, ठीक है। सिक्सटी मिनट के अंदर करना है, फिनिशिंग टाइम है। यूसोल प्राइवेट और जो एडिशनल जो रीअपियर स्टूडेंट है वो require to make a single PDF, वही जो आप अपलोड करोगे ना उसी की जो सिंगल पीडीएफ वो अपने आप को मेल भी कर लेना उसी साठ मिनट के अंदर अंदर, ठीक है। देखो इतना इंपॉर्टेंट पॉइंट है, आपके पास चीटिंग का बड़ा कम स्कोप है। देखो कैसे, साढ़े बारह पेपर ख़त्म हुआ, उसके बाद आप डेढ़ बजे से पहले पहले अपने आप को भी मेल करनी है और यूनिवर्सिटी को भी अपनी आंसर शीट भेजनी है। अपने आप को कैसे मेल करनी है मैं आपको अगली वीडियो में बता दूंगी, वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये। After the completion of exam ये मैंडेटरी है, ठीक है, अपने आप को मेल करना। अगर कोई भी डिस्क्रिपेंसी आती है ऑनलाइन सबमिशन में, the candidate would be asked to forward the time spend, किस टाइम में उसका आपने स्क्रीनशॉट वगैरह भेज दो कि आपने एक डेढ़ बजे से पहले पहले अपने आप को भी मेल करी थी, तो वो भी मांग सकती है यूनिवर्सिटी, ठीक है। अगर आपकी नहीं आंसर शीट खुली या फिर कोई प्रॉब्लम आती है तो डेढ़ बजे से पहले पहले अपने आप को मेल भी करनी है और अपलोड भी करनी है आंसर शीट। देखो फटाफट पेपर ख़त्म करा, स्कैन वगैरह करके मेल कर देना अपने आप को, मेल जीमेल पे जाके। उसके बाद फिर क्या करना है, पहले देखो वहाँ यूनिवर्सिटी को ही भेज देना, वो लिंक आएगा आपको, पीडीएफ बनाई, लिंक पे अपलोड करी, अपने आप को मेल कर लेना बाद में जाके, मतलब कि उसी एक घंटे के बीच बीच, तो सेफ रहोगे आप, क्योंकि टाइम स्पैन वेरी इंपॉर्टेंट है। सोचो आपकी अपलोडिंग वाली आंसर शीट नहीं खुली तो यूनिवर्सिटी कहेगा भाई डेढ़ बजे से पहले पहले आपने अपने आप को मेल तो कर ली थी ना, तो आप बच जाओगे, ठीक है। देखो ऑल Usol private और जो डेफिशिएंट और रीअपियर स्टूडेंट है वो अंडरटेकिंग पे भी क्लिक करेंगे, अंडरटेकिंग पे भी आपने क्लिक करना अपलोड के टाइम अपनी आंसर शीट को, ठीक है। They are submitting the PDF file answer and will keep the hard copy, वो छः महीने तक अपने पोजेशन में रखेंगे, ठीक है। आपने अपने आप ये अंडरटेकिंग है, इस पर क्लिक करना है और कोई हार्ड कॉपी आपके पास नहीं सबमिट हो रही है। और जो हार्ड कॉपी आप कभी भी मंगवा सकती हो यूनिवर्सिटी अथॉरिटीज़ आपके छः महीने के भीतर, ठीक है। The university can cross check कर सकती है फिजिकल आंसर शीट। अगर क्रॉस चेक कैसे कर सकती है कि आपने वही लिखा है फिजिकल जो आपने ऑनलाइन में सबमिट करा है, तो ये क्रॉस चेक भी कर सकती है, ठीक है। ऑल इम्पॉर्टेंट अनाउंसमेंट होएगी, जो इन्फॉर्मेशन होएगी, नोटिस होएंगी, वो आपके नोटिस बोर्ड पे ही आएगा और कहीं नहीं आएगा। Only these are to be considered authentic. अगर कोई न्यू और गाइडलाइंस आ जाती हैं तो आपको हमेशा नोटिस बोर्ड पे आएगी और कहीं सोर्स पे आपने नहीं चेक करनी। उसके बाद देखो क्या है, in any case any student confronts any problem in downloading the question paper. अगर उसे कोई भी प्रॉब्लम आती है क्वेश्चन पेपर को डाउनलोड करते हुए, वो ही may call the helpline number. देखो नौ दस पे आपका क्वेश्चन पेपर अवेलेबल हो जाएगा, तो अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम आ रही है तो आप इन हेल्पलाइन नंबर्स पे कॉल कर सकते हो, वैसे आपका क्वेश्चन पेपर डाउनलोड हो जाता है। क्योंकि देखो मिस इतने के बी, के बी में होता है fifty three K B, M B में भी नहीं होता क्वेश्चन पेपर, मैक्सिमम मैक्सिमम आपका one point four M B हो जाता है, एक या दो एम बी, तो जल्दी से डाउनलोड हो जाता है। फिर भी अगर नहीं डाउनलोड हो रहा है, किसी स्टूडेंट को प्रॉब्लम आ रही है, तो वो हेल्पलाइन पे कॉल कर सकता है, ठीक है। वो आपके हेल्पलाइन नंबर जो है वो ऑनलाइन पोर्टल में दे रखा है, online dot P U exam dot in पे दे रखा है। जो भी स्टूडेंट देखो विजिबली इम्पेयर्ड हैं और disable students are not allowed, are allowed to have assistance from a scribe और राइटर, आप यूज़ कर सकते हो as per university rule and no separate permission from the university is required for this purpose. University की कोई सेपरेट परमिशन की ज़रूरत नहीं है, आप स्क्राइब आपको चाहिए, कोई राइटर चाहिए, अगर कोई विजिबली इम्पेयर्ड स्टूडेंट है या डिसेबल स्टूडेंट है वो ले सकता है अपनी इच्छा का, ठीक है। उसके बाद ये आपकी गाइडलाइंस थी, आज हमने डिस्कस करी Usol की। अभी मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगी आपकी आंसर शीट के रिगार्डिंग कि किस टाइप से अपना आंसर शीट फिल करनी है, अपने आप को मेल किस तरीके से करना है, मेल को टाइम स्पेंड के अंदर सेव कैसे करना है और प्रिसाइसली किस तरीके से आपने आंसर लिखना है। या आप अब जुड़े रहना चैनल के साथ, कोई भी न्यू नोटिफिकेशन आती है मैं आपको यहीं इन्फॉर्म करूँगी आपके एग्जाम्स के रिगार्डिंग।
तो thank you very much and all the best. अगर आपको फिर भी कोई डाउट होता है तो आप मेरे से कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। Thank you and have a nice day.